हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आपका नेक्स्ट क्लास में, जिसमें हम लेके आए हैं आज भारतीय संविधान, जो भी अभी तक प्रत्येक स्टेट में, जैसे अपना UPTET, सॉरी यूपी में, हरियाणा में, राजस्थान में जो भी क्वेश्चन आए हैं supertet के एग्ज़ाम में, टीचिंग एग्ज़ाम में, वो उनको हम एक ही वीडियो में देखेंगे। इसके दो पार्ट करेंगे, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट, क्योंकि इसमें क्वेश्चन ज़्यादा हैं संविधान के, इसलिए दो भागों में देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। भारतीय संविधान का कौन सा भाग मौलिक अधिकार से संबंधित है? तो भाग तीन है वो मौलिक अधिकार से संबंधित है। कौन सा? भाग तीन मौलिक अधिकार से संबंधित है। तो देख लेते हैं इसके बारे में। भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मूल अधिकारों का विवरण दिया गया है। मूल रूप से संविधान ने सात प्रकार के मूल अधिकार प्रदान किए थे, मतलब स्टार्टिंग में, किंतु चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ तो उसमें संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की सूची से हटाकर किसमें, कानूनी अधिकार में कर दिया। वर्तमान में छह मूल अधिकार हैं। पहला है समता का अधिकार, फिर उसके बाद स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार और संवैधानिक उपचार का अधिकार। <clears throat> Next देखेंगे, पंचायती राज को सुदृढ़ करने हेतु भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा संशोधन किया गया था? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया था। कौन सा? तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया था, जो अनुच्छेद चालीस में ग्राम पंचायतों के गठन के उपबंध दिया गया है। <clears throat> भाग नौ में है, पंचायतों का जोड़ा गया, भाग नौ में पंचायत को जोड़ा गया है। ठीक है, नेक्स्ट चलेंगे। जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन विषय भारतीय संविधान के अंतर्गत किस सूची में शामिल किए गए हैं? तो ये आपके किए गए हैं कौन से? समवर्ती सूची में शामिल किए गए हैं। कौन सी सूची में? समवर्ती सूची में शामिल किए गए हैं। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा निदेशक सिद्धांत विदेशी नीति से संबंधित है? तो अनुच्छेद इक्यावन। कौन सा? अनुच्छेद इक्यावन जो किससे संबंधित है? अनुच्छेद इक्यावन ये आपका है विदेशी नीति से संबंधित है। अनुच्छेद पचास आपका है, ये है आपका कार्यपालिका के न्यायपालिका से पृथक्करण से संबंधित है, इसका कोई संबंध नहीं होगा एक दूसरे, कार्यपालिका का न्यायपालिका से पृथक। सामुदायिक विकास कार्यक्रम शुरुआत कब हुई थी? तो उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ बानवे में सामुदायिक विकास कार्यक्रम पहली पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत। भारत के उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय ने भारतीय संविधान की बुनियादी ढांचे का सिद्धांत दिया, तो ये दिया था केशवानंद मामले में। किसमें? केशवानंद मामले में।
उन्नीस सौ तिहत्तर में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल एक विधेयक को पाक राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए सुरक्षित रखने की शक्ति रखता है? तो वो कौन सा है? अनुच्छेद दो से है। कौन सा है? अनुच्छेद दो से, जो क्या करता है? <clears throat> विधेयक को राष्ट्रपति को स्वीकृत करने, स्वीकृत के लिए सुरक्षित रखने की शक्ति प्रदान करता है। नेक्स्ट देखेंगे, भारतीय उपराष्ट्रपति का निर्वाचन निर्वाचन मंडल द्वारा किया जाता है। तो भारतीय उपराष्ट्रपति किसके द्वारा किया जाता है? ये आपका किया जाता है संसद के दोनों सदस्यों के सभी सदस्य होंगे उसमें शामिल। तो एक बार पढ़ते हैं, उपराष्ट्रपति देश का दूसरा सर्वोच्च पद होता है। यह संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के निर्वाचन मंडल द्वारा चुना जाता है। यह निर्वाचन मंडल में संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य निर्वाचित और मनोनीत जो भी होते हैं, निर्वाचित और मनोनीत मिला के जो चौदह सदस्य मनोनीत होते हैं, लोकसभा में दो होते हैं और राज्यसभा में बारह होते हैं, तो ऐसे चौदह वो हो गए और, और जो निर्वाचित हुए हैं वो वाले सदस्य मिला के तो भारतीय संविधान भारतीय सभा में सदस्य शामिल नहीं होते हैं, जिसमें राज्य विधानसभा के सदस्य शामिल नहीं होते हैं। ध्यान रहे कि उपराष्ट्रपति का पद अमेरिका के उपराष्ट्रपति के आधार पर आधार पर बनाया गया है। ग्राम पंचायत का सदस्य बनने की न्यूनतम आय कितनी है? तो ये है आपकी इक्कीस वर्ष। तो ग्राम पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आय कितनी है? इक्कीस वर्ष। और मतदान देने की अठारह वर्ष है। मतदान की अठारह वर्ष है। पंचायती सदस्य हेतु इक्कीस वर्ष, लोकसभा विधानसभा सदस्य हेतु पच्चीस और राज्यसभा विधान परिषद हेतु तीस वर्ष है। भारत में उच्च न्यायालय के ने संविधान की बुनियादी ढांचे का सिद्धांत दिया था, तो ये अभी हमने ऊपर किया है। कौन सा है? केशवानंद मामला है, केशवानंद भारती मामला उन्नीस सौ तिहत्तर में। भारतीय संविधान तटस्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की व्यवस्था करता है, तो सर्वोच्च न्यायालय करता है। किस कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय। भारतीय संविधान के तटस्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की व्यवस्था कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय करता है। नेक्स्ट देखेंगे, यह कौन यह कौन निश्चित करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं? तो ये राज्यसभा का सभापति नहीं करता है, भारत का राष्ट्रपति भी नहीं करता है, तो भारत का वित्त मंत्री नहीं करता, तो ये करता है आपका लोकसभा का स्पीकर। ऑप्शन डी इसका राइट होगा। संविधान के अनुच्छेद 110 के अंतर्गत धन विधेयक से संबंधित प्रावधान है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करता है। ज्ञातव्य रहे कि राष्ट्रपति संसद का पारित धन विधेयक को पुनर्विचार हेतु वापस नहीं कर सकता है, क्योंकि इसकी पूर्व अनुमति से ही धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है।
नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से किस राज्य की व्यवस्थापिका से द्वितीय सदन नहीं है? तो किसमें नहीं है? तमिलनाडु में नहीं है, उत्तर प्रदेश में है, विधान परिषद भी है और विधानसभा भी है, और कर्नाटक बिहार में भी है, पर तमिलनाडु में ऐसी व्यवस्था नहीं है। संविधान के किस संशोधन के अंतर्गत छः वर्ष से चौदह वर्ष के बच्चों की शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया दिया गया था? तो ये है आपका अनुच्छेद छियासी, कौन सा? सॉरी, संविधान संशोधन कौन सा है? छियासी, छियासी कौन सा? दो हज़ार दो में हुआ था ये संविधान संशोधन, कौन सा? छियासीवां संविधान संशोधन, जो छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क प्रारंभिक शिक्षा की व्यवस्था अनिवार्य कर दी गई थी। 1959 में पंचायती राज को किस राज्य में सर्वप्रथम लागू किया था? तो राजस्थान और आंध्र प्रदेश में लागू किया गया था। कहाँ पर? राजस्थान और आंध्र प्रदेश में। कौन निर्णय करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं? तो लोकसभा का स्पीकर करता है, अभी जस्ट ऊपर हमने पढ़ा है। सभी भारतीयों को मतदान का अधिकार होना चाहिए, उसका सामाजिक आर्थिक स्तर कुछ भी हो। यह किसका, यह किसने कहा था? ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था। किसने कहा था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। दलितों के उत्थान के लिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अपना पूरा जीवन लगा दिया था। उन्हें यह महसूस होता था कि जब दलित वर्ग, दलित वर्ग को मतदान का अधिकार नहीं मिलता तब तक वह अपना विकास नहीं कर सकते। इसलिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अपना विचार व्यक्त करते किए कि सभी भारतीयों को मतदान का अधिकार मिलना चाहिए, उनका आर्थिक सामाजिक स्तर कुछ भी हो। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान का जनक भी माना जाता है। संवैधानिक सरकार का अर्थ क्या होता है? तो संविधान की शर्तों के अनुसार सरकार। किसके अनुसार? संविधान की शर्तों के अनुसार सरकार, कानून के अनुसार सरकार, लोकतांत्रिक सरकार। तो ये इसमें ऑप्शन डी सही होगा, इसमें ये गलत दे रखा है इसमें, तो डी ऑप्शन सही होगा। लोकतांत्रिक सरकार भी होनी चाहिए, लोगों के द्वारा चुनी हुई सरकार, और कानून के अनुसार कानून की उसमें बात होनी चाहिए, संविधान की शर्तों, जो संविधान में जो शर्तें दी हैं उसके अनुसार। तो ऑप्शन डी इसका राइट होगा। राज्यसभा के कितने सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है? तो ये कितने करता है? बारह करता है। कितने? बारह सदस्य मनोनीत किए जाते हैं और लोकसभा में दो सदस्य किए जाते हैं। अनुच्छेद ए के अंतर्गत यह व्यवस्था की गई है। कौन सा विषय राज्य सूची से संबंधित नहीं है? तो कौन सा है राज्य सूची से संबंधित? तो नागरिकता क्या है? राज्य सूची से संबंधित नहीं है। ये क्या है? संघ सूची से संबंधित है। तो कितनी सूची है? राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची। कितनी? तीन सूची हैं जो भाग सात में इनका वर्णन दिया गया है।
किस आधार, किन आधारों पर राष्ट्रपति राज्यपाल को पदच्युत मतलब हटा सकता है? तो एक राष्ट्रपति की पदच्युत के आधार पर का संविधान में कोई उल्लेख नहीं किया गया है, क्योंकि ये राष्ट्रपति क्या करता है, इसे अपने प्रसाद अर्पण अपनी जब तक उसी की इच्छा होगी तब तक रखेगा। तो ऐसा कुछ निर्णय उसमें संविधान में नहीं दिया गया है कि उसे कैसे हटाने की कोई प्रक्रिया है, तो ऐसी कोई प्रक्रिया नहीं। राज्य विधानसभा की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो 500 हो सकती है, अधिकतम 500 हो सकती है, न्यूनतम 60 हो सकती है। राज्य विधानसभा में निम्न सदन सभा विधानसभा कहलाता है। किसी भी विधानसभा में अधिकतम सदस्य संख्या 500 और न्यूनतम 60 हो सकती है, परंतु तीन इसमें से अलग है। गोवा, गोवा इसमें अपवाद है, मिजोरम में 40 है और सिक्किम में ये क्या है, अपवाद की श्रेणी में है। और न्यूनतम उम्र कितनी है, 25 वर्ष निर्धारित की गई है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अधिकारों को संविधान का हृदय व आत्मा कहा है, तो ये कहा किसको कहा है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। किसको कहा है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। नेक्स्ट देखेंगे, वाक एवं वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता असीमित नहीं है, इस पर कब प्रतिबंध लगाया जा सकता है? तो कब लगाया जा सकता है? राष्ट्रपति की एकता और अखंडता के पक्ष में, मतलब राष्ट्र की एकता और अखंडता के पक्ष में। अगर राष्ट्र की एकता और अखंडता को कोई क्या करेगा, पर अखंडता को कोई छेड़ेगा, मतलब कुछ गलत बोलेगा एकता और अखंडता अखंडता के बारे में, तो उस पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। संसद और न्याय की अवमानना और मानहानि जाएगी तो भी इस पर रोक लगा जाएगी। लोक व्यवस्था शिष्टाचार सदाचार सही से अपनाएगा तो नहीं, अगर वो नहीं अपनाएगा तो उस पर, तो इसका ऑप्शन डी एकदम राइट होगा सभी पर। नेक्स्ट देखेंगे, सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया था? तो ये आपका किया गया था 2005 में, 15 जून 2005 को किया गया था। कब किया गया था? 15 जून 2005 को। नेक्स्ट देखेंगे, संविधान में मूल कर्तव्यों को किस समिति की अनुशंसा पर शामिल किया गया था? तो ये स्वर्ण सिंह की समिति के आधार पर किया गया था। कौन सी? स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर। सरदार स्वर्ण सिंह की सिफारिश पर भारत के संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा अनुच्छेद इक्यावन एक इक्यावन का के रूप में मौलिक कर्तव्य को शामिल किया गया था। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य रूस के संविधान से लिए गए हैं। वित्त आयोग के गठन का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में? तो ये आपका कितना है, दो सौ अस्सी में दिया गया है। इसका प्रावधान किसमें? दो सौ अस्सी में। संवैधानिक प्रश्नों की सुनवाई निम्नलिखित में किसके न्यायाधीशों को किया जाता है? तो पांच न्यायाधीश करते हैं। कितने? पांच न्यायाधीश करते हैं।
लोक अदालत द्वारा पहली बार मुकदमा की सुनवाई कब की गई थी? लोक अदालत द्वारा तो पहली बार कब की गई थी? तो ये की गई थी छः अक्टूबर उन्नीस सौ पचासी को। भारत में लोक अदालत की पहली सुनवाई छः अक्टूबर उन्नीस सौ पचासी को दिल्ली में की गई थी। इस लोक अदालत की अध्यक्षता तत्कालीन भारत के मुख्य न्यायाधीश पी एन भगवती द्वारा की गई थी। संविधान सभा किसके अंतर्गत स्थगित स्थापित की गई थी? तो संविधान सभा किसके किसके अंतर्गत स्थापित की गई थी? कैबिनेट मिशन के अंतर्गत। किसके? कैबिनेट मिशन के अंदर। मार्च 1946 में कैबिनेट मिशन भारत आया था, जिसका मुख्य कार्य भारतीयों को सत्ता स्थानांतरित करने के उपाय सुझाना था। इसी मिशन की सिफारिश पर जुलाई 1946 में संविधान सभा का गठन किया गया। संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को आयोजित की गई थी, जिसकी अध्यक्षता डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा द्वारा की गई थी। निम्नलिखित किन राज्यों में उन नाइनटीन फिफ्टी नाइन में सर्वप्रथम पंचायती राज्य को लागू किया गया था? तो ये थे आपके दो राज्य थे, राज आंध्र प्रदेश और राजस्थान। तो राजस्थान का नागौर जिला था। नेक्स्ट देखेंगे, तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंध किससे है? तो ये पंचायती राज से संबंधित है। किससे संबंधित है? पंचायती राज से संबंधित। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में कि इसके अंतर्गत संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। इसमें पंचायती राज संबंधी प्रावधानों को सम्मिलित किया गया। इसमें संशोधन द्वारा संविधान में भाग नौ को जोड़ा गया था। तो बात करें अनुसूची कौन सी जोड़ी गई थी? ग्यारहवीं, और भाग कौन सा जोड़ा गया? नौ जोड़ा गया था। इसके अंतर्गत अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस का से लेकर दो सौ तैंतालीस अड़ा तक है। अस्पृश्यता की समाप्ति का संबंध किससे है? तो अनुच्छेद सत्रह से संबंधित है। कौन से से? अनुच्छेद सत्रह से संबंधित है। नेक्स्ट देखेंगे, भारतीय संविधान के भाग तीन में मूल कर्तव्य में अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता की समाप्ति की घोषणा की गई है। सूची, वित्त आयोग, वित्त आपातकाल, तो इसको हम मैच कराएंगे। वित्त वित्त आयोग कौन से में आएगा हमारा? दो से अस्सी होगा। कौन सा? दो से अस्सी। वित्तीय आपातकालीन कौन सा होगा? तीन सौ साठ होगा। और राज्यसभा हमारी कितने में आएगी? तीन सौ बारह में। संविधान संशोधन तीन सौ अड़सठ, कितना? तीन सौ अड़सठ। तो इनका ये मैच है, कौन सा इसमें राइट होगा? तो पहले का चौथा डी ऑप्शन, तो इसका ऑप्शन राइट कौन सा होगा? डी होगा। पहले का चौथा, दूसरे का पहला और तीसरे का चौथा, तीसरे का दूसरा और चौथे का तीसरा।
राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई, तो लंबाई तीन होती है और चौड़ाई दो, तो तीन अनुपात दो के अनुपात में क्या होती है? लंबाई एंड चौड़ाई। तो लंबाई को ध्यान रखेंगे तीन होती है और चौड़ाई दो होती है, तो इसका ये रेशियो है। भारतीय संविधान द्वारा कितनी भाषाएं स्वीकृत हैं? तो बाईस भाषाएं स्वीकृत हैं। कितनी? बाईस भाषाएं स्वीकृत हैं। भारत का छत्तीसवां राज्य निम्न में से कौन सा है? तो छत्तीसवां राज्य है आपका छत्तीसगढ़। कौन सा? छत्तीसगढ़। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक रहे। नेक्स्ट चलेंगे, पंचायती राज संस्थाओं का निर्माण सर्वप्रथम किस राज्य ने किया था? तो ये सबसे पहले हमारा राजस्थान, दूसरा आंध्र प्रदेश था। संवैधानिक सरकार का अर्थ क्या होता है? तो ये होता है संविधान की शर्तों के अनुसार अनुसार कानून के अनुसार सरकार, लोकतांत्रिक सरकार। तो इसके डी ऑप्शन राइट होगा। तो संविधान सभा के सदस्यों द्वारा भारत के संविधान पर अंत में कब हस्ताक्षर किए गए थे? तो ये 24 जनवरी 1950 को किए गए थे। इसकी डिटेल पढ़ लेते हैं। संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पूर्ण रूप से ले गया, पूर्ण कर लिया गया था। संविधान सभा के सदस्यों को 24 जनवरी 1950 को संविधान पर हस्ताक्षर किया गया था और 26 जनवरी संविधान पूरे देश में लागू कर दिया। इसी के साथ भारत को गणतंत्र देश के रूप में स्थापित किया। तो 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस भी मनाते हैं इसी के उपलक्ष्य में। संविधान सभा के प्रधान कौन हैं, कौन थे? तो ये सच्चिदानंद सिन्हा बोलेंगे इसमें इसमें ये आंसर कोई माना ही नहीं है इसमें आयोग ने। ग्राम पंचायत के कितने पक्ष होते हैं? तो ग्राम पंचायत के तीन पक्ष होते हैं। कितने? तीन पक्ष होते हैं। तो कौन कौन से होते हैं? जिला मन, जिला पंचायत, खंड पंचायत, ब्लॉक, ब्लॉक को बोलते हैं, और ग्राम पंचायत। और इसकी जो अनुच्छेद चालीस के अंतर्गत ग्राम ग्राम पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन भी किया गया है। नगर पालिका कमेटी का प्रधान कौन होता है? तो इसका होता है मेयर। कौन होता है? मेयर होता है, सॉरी अध्यक्ष होता है। नगर पालिका कमेटी का प्रधान कहलाता है अध्यक्ष। तो नगर पालिका इसी को चेयरमैन बोला जाता है। अध्यक्ष को क्या बोला जाता है? चेयरमैन बोला जाता है नगर पालिका कमेटी का। ग्राम न्यायालय कहलाता है, तो ये कहलाता है न्याय पंचायत का। कौन? न्याय पंचायत का ग्राम न्यायालय कहलाता है। स्वतंत्र स्वतंत्र होने पर भारत एक रियासत बन गया था। रियासत का दर्जा किस वर्ष खत्म हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ वर्ष उन्नीस सौ पचास में रियासतें बिल्कुल रूप से ख़त्म कर दी गई थी। भारत के राष्ट्रपति को उन, उसके कार्यकाल से हटाया जा सकता है। कैसे? संसद द्वारा, संसद की प्रक्रिया द्वारा से राष्ट्रपति को कार्यकाल से हटाया जा हटाया जा सकता है। और इसमें जो महाभियोग का वर्णन है अनुच्छेद कितने में दिया गया है? अनुच्छेद इकसठ में इसका वर्णन किया गया है।
किसकी सलाह पर राज्य मंत्रिपरिषद की नियुक्ति की जाती है? तो ये राज्यपाल की सलाह पर की जाती है। किसकी सलाह पर? राज्यपाल की राज्य मंत्रिपरिषद की नियुक्ति की जाती है। तो राज्यपाल की सलाह पर राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा राज्य के मंत्रियों की नियुक्ति की जाती है। मंत्रिपरिषद के सदस्यों की नियुक्ति की जाती है। राज्य की विधान विधायिका अंग में से अभिप्राय है। तो विधायिका अंग से क्या अभिप्राय है? देश का प्रत्येक नागरिक कानून लागू करने के लिए उत्तरदायी नौकरशाही, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, नागरिकों द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि। तो ये क्या होता है? विधायिका नागरिकों द्वारा द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि को क्या बोला जाता है? विधायिका का अंग अभिप्राय है। फौजदारी कानून के अंतर्गत के मामले मामले के निवारण के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? फौजदारी कानून। तो इसका, इससे पहले न्यायालय में मामले को दर्ज कराया जाता है और इसके बाद पुलिस के पास प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है। दूसरे पर इससे पहले पुलिस के पास प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है और इसके बाद केवल प्रत्यपक्ष की ओर से संबंधित न्यायालय में याचिका दायर करानी होती है। तो इसके बाद सबसे पहले पुलिस के पास प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है, मतलब एफआईआर कराई, और इसके बाद अदालत में मामला दर्ज कराया जाता है। ऑप्शन इसका राइट कौन सा होगा? यही ऑप्शन इसका राइट होगा। लोकतंत्र लोकतंत्र में चुनावों से संबंधित निम्नलिखित दो कथनों पर विचार कीजिए। प्रतिनिधित्व लोकतंत्र में लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनकर अप्रत्यक्ष रूप से भाग लेते हैं और वे प्रतिनिधि पूरे देश के लिए कानून और नियम बनाते हैं। नंबर दो, सरकारें नियमित चुनाव, चुनावों द्वारा बदली जा सकती हैं। तो इसमें कौन सा विकल्प सही होगा? तो इसका ऑप्शन कौन सा? ए, दोनों ही इसके राइट हैं। सही बात है, चुनाव द्वारा सरकार बदलती हैं और प्रत्यक्ष जो भी चुने जाते हैं वो क्या कानून और बनाते हैं, जैसे हम सांसदों को बनाते हैं, सांसद क्या है, संसद में कानून बनाते हैं। तो ये दोनों ही बातें एकदम राइट हैं। अपराध की जांच करने में पुलिस की भूमिका के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? अगर पुलिस को ऐसा लगता है कि, कि सबूत आरोपी के दोषी होने का संकेत दे रहा है तो वह अदालत में प्रथम सूचना रिपोर्ट दाखिल कर सकती है। दूसरा, पुलिस हिरासत में दिए गए इकरारनामा बयान को पुलिस आरोपी के खिलाफ सबूत के रूप में इस्तेमाल कर सकती है। सर्वोच्च न्यायालय के दिशा निर्देश पुलिस को जांच के दौरान किसी भी सताने, पीटने और गोली मारने की अनुमति नहीं दे देती है। तो कोई भी व्यक्ति दोषी है या निर्धारण करना पुलिस का काम है काम है तो ये गलत है। तो इसका ऑप्शन ये इसका राइट होगा।
अगर पुलिस को ऐसा लगता है कि सबूत आरोपी की दोषी होने का संकेत दे रहा है तो वह अदालत में प्रथम सूचना रिपोर्ट दाखिल कर सकती है। तो ये क्या है? ऑप्शन ए इसका राइट होगा। मौलिक अधिकारों के विषय में निम्नलिखित में दो कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान में निम्न दिए गए सभी मौलिक अधिकार न्यायालय में बाध्यकारी हैं। भारत के संविधान में दिए गए सभी मौलिक अधिकार न्यायालय में बाध्यकारी हैं। शोषण के विरुद्ध अधिकार नागरिकों को उच्च स्तर के न्यायालय में जाने के लिए अनुमति प्रदान करता है, यदि वह समझता है कि निचले स्तर के न्यायालय द्वारा दिया गया निर्णय निर्णय अन्यायपूर्ण है। तो ये एकदम राइट है, दोनों ही ऑप्शन क्या हो जाएंगे? राइट हो जाएंगे, ये भी दोनों सही हैं। संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक के मूल अधिकारों का विवरण दिया गया है। भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है की संज्ञा दी गई है। मौलिक अधिकार न्यायालय में बाध्यकारी हैं, तो मौलिक अधिकार न्यायालय में क्या है? बाध्यकारी हैं। न्यायोचित हैं ये और न्यायोचित हैं, मतलब न्याय दिया जाएगा। ये व्यक्तियों को अदालत जाने की अनुमति देते हैं। जब भी इनका उल्लंघन होता है तो शोषण के विरुद्ध अधिकार अथवा अन्य मौलिक अधिकार नागरिकों को उच्च स्तर के न्यायालय में जाने के लिए अनुमति प्रदान करता है, यदि वह समझता है कि निचले स्तर के न्यायालय द्वारा दिया गया निर्णय अमान्यपूर्ण है, क्योंकि इसे उच्चतम न्यायालय द्वारा गारंटी व सुरक्षा प्रदान की जाती है। हालांकि पीड़ित व्यक्ति सीधे उच्चतम न्यायालय उच्चतम न्यायालय जा सकता है अनुच्छेद बत्तीस के तहत। यह आवश्यक नहीं है केवल उच्च न्यायालय के खिलाफ ही वहां अपील को लेकर जाया जाए। भारत में पंचायती राज प्रणाली के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ऑप्शन ए, संवैधानिक दिशा निर्देश के अंतर्गत देश के प्रत्येक राज्य में पंचायतों के संबंध में अपने अपने कानून होते हैं। ग्राम सभा के सचिव का चुनाव उसके सदस्यों द्वारा किया जाता है, तो ये सचिव तो सरकार के द्वारा होता है, ये गलत है। जिला परिषद पंचायती राज प्रणाली का द्वितीय स्तर है, तो ये भी गलत है। ग्राम पंचायत की अवधि चार वर्ष होती है, ये भी गलत है, पाँच वर्ष होती है। तो इसका ऑप्शन ए राइट होगा। संवैधानिक दिशा निर्देश के अंतर्गत देश के प्रत्येक राज्य में पंचायतों के संबंध में अपने कानून होते हैं, मतलब अपने अपने हिसाब से कानून बनाती पंचायतें, जो भी सरकारें होती हैं, राज्य सरकारें अपने हिसाब से कानून बनाती हैं। भारत में उच्च न्यायालय के संबंध में दिए गए दो कथनों पर विचार कीजिए। उच्च न्यायालय द्वारा सरकारों के अंतर्गत आते हैं और उनकी ओर से ही कार्य करते हैं। तो उच्च न्यायालय राज्य सरकार के अंतर्गत ही आते हैं, सही बात है, और उनकी ओर ही कार्य करते हैं।
मतलब ये सही नहीं है, किसी सरकार के अंतर्गत दिया। जब हमने अनुच्छेद 50 की बात की थी तो 50 में क्या है, कार्यपालिका का न्यायपालिका से कोई संबंध नहीं है। उच्च न्यायालयों के सभी न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्य के मुख्यमंत्री के साथ विचार विमर्श करने के बाद ही होती है, तो ये भी गलत है। तो ऑप्शन दोनों ही इसके गलत हैं। अनुच्छेद 217 उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में प्रावधान करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, ठीक है। मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा और भारत के मुख्य न्यायाधीश और संबंधित राज्य के राज्यपाल से परामर्श करने के बाद की जाती है। मतलब जो भी, जो भी हाई कोर्ट के जज होंगे तो उनको के जज होंगे, जो वहाँ के राज्यपाल होंगे और कौन के कौन होंगे, राष्ट्रपति के परामर्श पर ही, राज्यपाल के परामर्श के बाद ही की जाती है। अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों से भी परामर्श किया जाता है। दो या दो से अधिक राज्यों के साझा उच्च न्यायालयों की नियुक्ति में राष्ट्रपति सभी संबंधित राज्यों के राज्यपालों से भी परामर्श कर सकता है। वर्तमान में भारत में कुल चौ अब तो 25 हो गए हैं। हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम 2005 मृतक पिता की संपत्ति में समान अधिकार प्रदान करता है। तो ये कौन करता है? पत्नी करती है, पत्नी भी करेगी, पुत्र, पुत्रों, पुत्र और पुत्रों और पुत्री और पुत्रियों को भी इनमें अधिकार है। अब पहले पुत्रियों को नहीं था इसमें अधिकार, अब, अब से 2005 के अधिनियम से क्या हो गया है, पुत्रियों का भी अधिकार हो गया है और पत्नी का भी अधिकार हो गया है। नेक्स्ट, जनपद पंचायत के कार्यों के विषय में निम्नलिखित में दो कथनों ए और बी पर विचार कीजिए तथा सही उत्तर का चयन कीजिए। जनपद पंचायत जिला स्तर का विकास योजना निर्धारण करती है, तो <clears throat> ये गलत है। जनपद पंचायत ग्राम पंचायत के मध्य धन वितरण नियमित करने में जिला परिषद की सहायता करती है, तो ये भी गलत है। तो जनपद पंचायत मुख्य कार्य न्यायिक व्यवस्था देखना होता है, ना कि विकास योजना का निर्माण करना, ना ही धन का वितरण करने की किसी भी प्रकार की सहायता करती है। तो ये और भी दोनों ही असत्य कथन है। सूचना का अधिकार अधिनियम निम्नलिखित में दो कथन ए बी सी पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। सूचना का अधिकार अधिनियम के माध्यम से कोई भी नागरिक केवल केंद्रीय सरकार के विभागों को की कार्यप्रणाली के संदर्भ में सूचना प्राप्त कर सकता है। सूचना का अधिकार अधिनियम के अंतर्गत सूचना प्राप्त करने के लिए नागरिकों को किसी भी स्तर के किसी भी न्यायालय में पहली याचिका दाखिल करनी होगी। तो ऑप्शन दोनों ही इसके गलत हैं, ए और बी दोनों ही गलत हैं। सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के अनुसार सरकार के किसी भी स्तर, चाहे केंद्र हो या राज्य सरकार के विभाग के स्तर में सूचना प्राप्त की जा सकती है। सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत सूचना प्राप्त करने के लिए नागरिकों को किसी भी स्तर के किसी भी न्यायालय में याचिका दायर करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये दोनों ही कथन गलत हो जाएंगे।
भारतीय न्याय व्यवस्था के संबंध में अपील की जा की व्यवस्था का अर्थ क्या है? मतलब भारतीय न्यायिक व्यवस्था के संदर्भ में अपील की व्यवस्था का अर्थ क्या है? विधायी, कार्यपालिका, न्यायपालिका के बीच शक्ति का बंटवारा। कोई भी अपने मामले बिना किसी कानून डिग्री और न्याय के बहस कर सकता है। ऊपरी अदालत के फैसले निचली अदालतों को मान्य होते हैं। किसी व्यक्ति को अगर ऐसा लगता है कि वो निचली अदालत द्वारा दिया गया फैसला सही नहीं है तो वह ऊपरी अदालत में अपील कर सकता है। तो इसका ऑप्शन डी इसका राइट होगा। सरकार के कार्यपालिका अंग से अभिप्राय क्या है? तो इसमें लोगों का लोगों का समूह जो कानून को लागू करने और शासन चलाने के लिए उत्तरदायी, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। कौन सा? लोगों का समूह जो कानून जो कानूनों को लागू करने और शासन चलाने के लिए उत्तरदायी हैं। संविधान का अनुच्छेद 22 सुनिश्चित करता है, तो ये क्या करता है? अनुच्छेद बाईस गिरफ्तारी के दौरान या हिरासत में दुर्व्यवहार से बचने का अधिकार। तो ये कोई इंसान अगर पुलिस पकड़ लेती है तो उसमें क्या है, गिरफ्तारी के दौरान हिरासत में उसके बाद कोई दुर्व्यवहार का तो उसे संविधान में अधिकार दिया है। क्या क्या है? उसे हिरासत में लेने के कारण का पता लगाना, उसे बताया जाए उसे क्यों हिरासत में लिया गया है। चौबीस घंटे के अंतर्गत दंडाधिकारी के समक्ष पेश करना, आने जाने का समय भी होगा उसमें। उसे अपने पसंद के वकील से सलाह लेने का भी अधिकार। तो ये इसके लिए कुछ उपबंध हैं। लोकसभा में सत्ताधारी दल का मुखिया इनमें से कौन होता है? तो लोकसभा में कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। निम्नलिखित में से कथनों में से कौन सा कथन लोकसभा के संबंध में संबंध में गलत है? तो लोकसभा में एक शासन के पास देश का शासन करने की संपूर्ण ताकत होती है। लोकसभा में एक शासक के पास ऐसा नहीं है, तो यही इसका गलत हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। अभियानों के फलस्वरूप महिलाओं के संरक्षण के लिए नए कानून बने हैं। निम्नलिखित प्रताड़नाओं में से किस एक के कारण महिलाओं को संरक्षित करने के लिए अनुच्छेद दो हज़ार छः में एक कानून बना था, तो वो कानून कौन सा था आपका? घरेलू हिंसा पे था। किस पर? घरेलू हिंसा पर। भारत सरकार द्वारा 2005 में अधिनियम बनाया गया था, 26 अक्टूबर 2006 को इसे लागू कर दिया गया था। जनहित याचिका पीआईएल के संदर्भ में नीचे दिए गए दोनों कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए।
यह एक ऐसी व्यवस्था है जिसके माध्यम से सरकार के क्रियाकलापों के विषय में आवश्यक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यह एक ऐसी व्यवस्था है जिसके माध्यम से किसी व्यक्ति या संस्था को जिनकी अधिकारों का उल्लंघन हुआ है उन्हें न्याय पाने के लिए उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर करने का अधिकार दिया गया है। तो इसमें ये सही है, पर फर्स्ट गलत है, तो फर्स्ट गलत है और सेकंड सही है एकदम। नेक्स्ट देखेंगे, संसद के प्रश्नकाल के सत्र के संबंध में फर्स्ट और सेकंड दोनों कथनों पर विचार कीजिए, उनके सही विकल्पों का चयन कीजिए। सांसद सरकार के कामकाज के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। सांसद होते हैं वो क्या करते हैं, सरकारी कामकाज की जानकारी प्राप्त करते हैं। यह एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें कार्यकारिणी विधायिका को, ऑप्शन कट गया है इसमें, तो इसमें दूसरा वैसे ही गलत है, पर ऑप्शन ए सही है इसका, थर्ड इसका सही है। न्याय समीक्षा पर दिए गए निम्नलिखित कथनों में से एक और दो पर विवेचना कीजिए, विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। संसद द्वारा पारित किया गया कोई कानून संविधान के आधारभूत ढांचे का उल्लंघन करता है तो वो न्यायालय, न्यायपालिका ऐसे कानून को रद्द कर सकती है। ये बात सही है एकदम। कोई विधेयक न्यायपालिका के द्वारा पास किए बिना कानून नहीं बन सकता, तो ये इसका गलत है। भारतीय संविधान के अनुसार संसद द्वारा पारित किया गया कोई भी विधेयक यदि संविधान के आधारभूत ढांचे या उल्लंघन करता है तो न्यायपालिका उस कानून को क्या कर सकती है, रद्द कर सकती है। भारतीय संविधान के अनुसार भारतीय धर्मनिरपेक्ष राज्य के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? तो राज्य सरकारी संस्थाओं और धर्म धर्म विशेष विशिष्ट मूल्यों को प्रदर्शन और प्रदान करने की अनुमति प्रदान करता है, तो ये इसका गलत है। बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा संविधान के जो प्रस्तावना में जो सॉरी प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द को जोड़ा जोड़ा गया था। इसके अनुसार राज्य सरकारी संस्थाओं में धर्म विशेष के विशेष मूल्यों का प्रदर्शन एवं प्रोन्नत करने की अनुमति नहीं है। भारतीय राज्य की सरकार किस प्रकार की है? तो ये कौन सी है? लोकतांत्रिक सरकार है। कैसी है? लोकतांत्रिक सरकार है। ग्राम सभा के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें कौन सा कथन सही है आपका? सभी ग्राम पंचायतों के विकास संबंधी योजनाओं का ग्राम सभा के पुनरीक्षण किया जाता है। तो इसका ग्राम सभा द्वारा सचिव द्वारा सचिव ग्राम सभा और ग्राम पंचायतों की बैठक बुलाने और कार्य करने का उल्लेख करने के लिए उत्तरदायी है। तो ऑप्शन इसका डी एकदम राइट होगा। लोकतंत्र में लोगों की सहमति पर दिए गए निम्नलिखित कथनों में से फर्स्ट और सेकंड विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। लोकतंत्र में सामाजिक अदालतों को संगठित करना सरकार और उनके कार्यों को चुनौती देने का एक तरीका है। लोकतंत्र सही लोगों का भागीदार होने की अनुमति देता है, लेकिन समाज के सभी वर्गों लोगों ऐसा करने में असमर्थ नहीं होते हैं। तो ए और बी इसके दोनों ही राइट हैं।
नेक्स्ट चलेंगे, जनपद पंचायत के अंतर्गत हैं, तो जनपद पंचायत नई, तो नई नगरपालिका वार्ड आते हैं। कौन आते हैं? जनपद पंचायत के अंतर्गत नई कार्यपालिका वार्ड होते हैं। <clears throat> तो ये तो क्वेश्चन यहीं तो तक के, आगे क्वेश्चन लेके आएंगे दूसरी सीरीज में। Thank you so much साथियों।